हेलो एवरिवन दिस इस सवीता चोहान वेलकम टो MBDR या मॉडल स्कूल क्लास नाइन्थ जियोग्राफी चेप्टर फोर क्लाइमेट प्रिवेस वीडियो में स्टूडन्ट हमने डिसकस करा था फैक्टर इफैक्टिंग इंडियास क्लाइमेट यानि फाइफ ऐसे फैक्टर हैं जो हमने डिवाइट करें औरस्टेंड करा करा के इंडिया का क्लाइमेट किस तरीके से चेंज होता है जैसे कि कि स्पिड पैन करता है हमने आल्टीट्यूट लाइटीट्यूड पढ़ा प्राशर और जो सर्फैस विंड हैं वो कैसे एफैक्ट डालती है फिर हमने फोर्ट पड़ा जो अपर एयर सर्कुलेशन है जाट स्ट्रीम फिर हमने फाइब पड़ा जो कि वेस्टन साइकलोनिक डिस्टरबेंस था वो हमने रीड करा आज हम इस वीडियो में स्टुडेंट करेंगे रीड दा इंडियन मोंसून यानि जो इंडियन का मोंसून है जो कि हम देखत होता है हम में इंडियन मोंसून पड़ेंगे ठीक है तो इंडियन मोंसून के अंदर देखेंगे क्लाइमेट ओफ इंडिया is strongly influenced वाय मोंसून विंड तो सबसे पहले जो इंडिया के अंदर है मोंसून का effect हम देखेंगे कि वह किस तरीके की विंड होती है और कहां से ब्लो कर जो कि easterly से blow करती है, यह हमारी monsoon winds होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, south और यह west, south west, इसको हम बोलते हैं, south west moisture winds, ठीक है, जो कि हमारी monsoon winds होती है, और यह summer में चलती है, easterly यह जो यहां पर, इधर से जा रही है, ठीक है, जो कि Indian Ocean से हो के उपर, यह तो हमारी होगी monsoon winds, और summer में क्या होता है, यह summer का था, और winter में आपने देखा था, जो कि, यहां से जो jet stream आ रहा था, ठीक है, westernly jet stream, जो है, वो उसकी वज़े से, यहां पर monsoon आता है, और westernly cyclone disturbance की वज़े से, यहां पर क्या होती है, जो कि Mediterranean Sea से, मौश्य लेके आती है, यहां पर window से बारिश होती ह तो यह two types का आपने देखा, आपने देखा कि जो, यहां पर east और यहां पर west, यानि, sorry, north, तो east, north वाले, जो है, वो हमारा winter हो गया, sorry, जो north east है, क्योंकि, जो हम, कहां से पढ़ेंगे, हम north से पढ़ना start करते हैं, तो north east direction, जो winter में, और हमने देखा, summer में south west है, जो कि, यह monsoon, जो winds होती है, seasonal reversal winds, जिनने कहा जाता है, जो seasonal की according reverse करती है, तो सबसे पहले आपने समझा कि, जो monsoon winds है, यह क्या है, यह two types की होगे, यानि, जो north east से winter में, फ्लो कर रही है, और summer में, जो south west से फ्लो कर रही है, अब next, the sailors who come to India, जो sailors थे, जो की, इंडिया में आते थे, historical times में, य बात करें, one of the first to have noticed the phenomenon of the monsoon, इस monsoon को सबसे पहले, इन्होंने notice करा, किसने, sailors ने, क्योंकि यह आते थे, किस साइट से, western country से आ रहे हैं, और इंडिया के अंदर आते हैं, यहाँ पर coastal area है, तो यहाँ पर जब यह अपनी क्या करते थे, जो भी इनकी ship है, यहाँ पर रोकते थे तो जो winds आ रही है, तो जब यहाँ पर Indian Ocean में, इन्होंने देखा, खड़ा, यहाँ पर अपनी ship को stop करा, तो winds क्या कर रहे हैं, उसको flow करके लेके जा रही हैं, अपने आपी, तो यह समझ जाते थे, कि वह यह southwest वाली wind चल रही है, अब अंदर जब यह land पर जा रहे हैं, अप आप देख रहे हैं, तो यह जो that kind of winds आप देख रहे हैं, तो इनको सबसे पहले जो monsoon wind को notice करा, किसने sailors ने, यानि क्योंकि वह trade करते थे, trade करते थे, तो जब वह बहार से आते थे, foreign countries से आते थे, west की side से आ रहे हैं, तो उन्होंने अपना सबसे पहले notice करा, कि भी monsoon का effect आना है, इससे उनको बहुत easy होता था, they benefit from reversal of the wind system, और reversal winds का उनको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलता था, क्योंकि जब वो trade करने जा रहे हैं, तो वो किस direction में अपनी ship रखेंगे, और trade करके, जब समान लेकर वापिस आ रहे हैं, land से, interior land से, main land से, इंडिया से, तो अब वो किस तरीके से अब अपनी direction रखेंगे कि वो अब उनको जाना है, तो reversal wind यानि जो अब reverse कर रही हैं, तो उसका उनको बहुत ज़्यादा benefit होता था, और अपने ship को चलाने में, sailing करने में, winds का बहुत ज़्यादा, बहुत ही role है, तो अब who had also come to India as trade, जो भी trade करने के लिए आ monsoon, तो that means, जो भी वो आते थे, वो इसी monsoon के according आते थे, कि भई, अब reversal of the wind system है, यानि जो seasonal reversal है, wind system, वो monsoon से है, ठीक है, वो उसे monsoon कहते थे, जो ये traders थे, वेपार करने आते थे, पुराने time पे, तो reversal season का मतलब monsoon हो गया, वो इसे monsoon कहते थे, क्यों कहते थे, क्योंकि इस word क meaning, वैसे तो कहां से निकला है, मौसम वर्ड से है, मतलब जो monsoon वर्ड है, जो कि ये निकला है, जिसे हम कहते हैं, तो monsoon वर्ड से निकला है, तो monsoon वर्ड का मतलब है season, और season, यानि क्या होता है, wind के साथ season change होते है, इनोंने क्या notice करा है, कि जैसे जैसे wind change हो और ये season भी change हो इसलिए इनको monsoon wind वो बोलने लग गई कौन जो अरब या अफरीका country से ship आती थी तो ये अरब के लोगों ने इसको नाम दिया है ठीक है तो इसलिए अरब से जो लोग आते थे या अफरीका की साइट से आते थे उन्होंने इस जो reversal winds है यानि जो अपना wind के according season change हो रहे हैं ठीक करने के लिए वो direction भी उसी according ship की रखते थे I hope you understand कि अभी हम क्या देख रहे हैं और किसकी importance देख रहे थे किया जाता है किस area में किया जाता है zero degree equator है यह tropical of cancer है यानि जब हम अर्थ की बात करते हैं तो नदन हैमिस्पेर में जो ट्रॉपिकल of cancer 23.5 पे है और नीचे प्रॉपिक of cancer भी 23 sorry Capricorn 23.5 है तो यह जो आपको area देखने को मिलेगा 23 से नीचे यानि आप यहां से लगा सकते हैं 20 डिग्री और यहां से भी थोड़ा सा नीचे जो एक्स्ट्रीमली होट है क्योंकि यहां पे sun rays directly receive होती है यहां पे equator पे zero degree पे तो इसके उपा 20 डिग्री न मारा मॉन्सून बोला है कि यह क्या है मॉन्सून टाइप ओफ यहां पे experience किया जाता है जो ट्रॉपिकल एरिया है यह के लिए अब जो यह आप understand करें mechanized में जो system में मॉन्सून का तो यह जो फैक्ट है कुछ जो बहुत important है जो इस मॉन्सून को बनाए रखते है यानि जो हैं जो हम पढ़ेंगे सबसे पहला फैक्ट पढ़ेंगे different different shale heating and cooling of land and water यह देखो आपको बहुत easy से समझा जाएगा इसका effect कैसे पढ़ता है मॉन्सून पर आपको पता है land की जो property है वो क्या है बहुत जल्दी quickly heat होती है और quickly warm sorry cool होती है और जो water है water क्या करता है बहुत देर से ठंडा होता है बहुत देर से गरम होता है that means यहाँ पे different share जो different share है कि इसके बीच में heating होने में और cool होने में water or land तो इसमें क्या होता है land पे यह extremely heat है ठीक है subtropical of यहाँ पे area पे extremely heat है land पे तो low pressure बनेगा ठीक है क्योंकि आपको पता है जहाँ पे heat होता है वह air masses rise होते होते और वो फिर move करते हैं ठीक है तो यहाँ से आप horizontally अगर divers भी हो रहे हैं तो इधर से वो क्या करेंगे start करेंगे चलना और c की यहाँ पे बन रहा है c पे high pressure अब c क्या बन रहा है student high pressure बन रहा है क्योंकि जो land है वहाँ पे क्या हो रहा है low pressure बन रहा है high pressure आपको पता है high pressure से low pressure क की तरफ winds क्या करती है move करती है तो यहाँ पे बोला है जो land mass India का sea around experience comparatively high pressure तो land के मुकाबले में यहाँ पे high pressure होगा क्योंकि यहाँ पे water को थोड़ा सा time लगता है गरम होने में तो यहाँ पे cool water अगर आप देखेंगे तो जो winds होती है high से low की तरफ क्या होंगी attract होंगी push करें तो यहाँ से जो moisture लेके जाती है जो winds होती है जो कि यहाँ पे south है और यहाँ पे west है तो southwest जो winds होती है वो अपने साथ क्या लेके जाएंगी वो अपने साथ लेके जाएंगी moisture winds जो moisture लेके जाएंगी और यहाँ पे rain करेंगी ठीक है यह तो था first factor जो कि influence करता है किसको influence कर रह Second is, shift of the position of intertropical convergence zone. ITCZ क्या होता है? पहले तो आप यह समझे लिजे. जैसे कि student यह Earth है, और Earth पे equator है 0 degree, यहाँ पे extremely heat है, बहुत ही ज़्यादा heat है. तो that means, इन्होंने बोला है, 5 degree North में जो equator है, और यहाँ पे यह उपर 5 degree उपर North में, और 5 degree South में अगर देखें हैं, तो that means, यहाँ पे extremely heat होगा. क्यों heat होगा? Sun की rays directly यहाँ पर पढ़ रही है. तो that means, बहुत ही ज़्यादा heat है. अब क्या होता है, student जब बहुत ज़्यादा heat होती है, तो वहाँ पे जो zone है, इन्होंने बोला है, कि यह shift होता रहता है, यह कोई compulsory नहीं है, कि यहीं पर हमेशा रहेगा, जो Earth है, वो हमेशा, जो zero degree equator वाला है, वो Sun के सामने ही रहता है, और यहीं पर होगा, नहीं, वो move करती है, आपको पता है, Earth rotate करती है, अगर वो rotate कर रही है, that means, अपनी axis पे, तो वो तो day night बना रही है, ठीक है, उसका तो कोई वो नहीं है, रोल इसमें, लेकिन वो revelation करती है, तो जो 365 days लेती है, अपने revelation को पूरा करने में, अर्थ Sun के चारो तरफ जब यह गूमेगी, अगर अर्थ गूम रही है, जो यह Sun है, ठीक है, Sun की चारो तरफ क्या कर रही है, अर्थ मूव कर रही है, तो वो अपनी direction चेंज करेगी, Sun के सामने, यानि डिरेक्ट अब जब अर्थ यहाँ पे आ रही है, रिवॉल्व कर रही है, तो अगर अब यहाँ पे position है, तो that means बहुत extremely heat है, Sun से दूर चली जाती है, तो that means यहाँ पे थोड़ा सा कम है, फिर उसके बाद back में चली जाती है, यानि कम और उससे भी ज़्यादा कम, यानि क्योंकि south में चली गी है, तो यहाँ पे वैसे भी sun rays कम आएंगी, और अगर northern hemisphere पे है, तो sun आ रही है, उसके पास directly जादा heating आ रही है, तो that means वो position जो earth की है, अलग-अलग position change हो रही है, revelation की वज़े से, जो 365 days में अपना चक्कर पूरा करती है, जैसे कि अगर मैं बोलू कि December में, जो Tropical of Cancer के पास, sorry, जो September या मई, June की बात करें, Tropical of Cancer के पास, जो heating होती है, बहुत ज़्यादा होती है, sun rays जो उनकी insulation होती है, बहुत ज़्यादा होगी, तो वहाँ पे सीधी सी बात क्या होगी, बहुत ज़्यादा heating होगी, क्विटर के पास, north hemisphere पे, तो गर्मी ज़्यादा होगी, लेकिन जैसे ही ठंड कर डाइम आता है, जैसे कि आप December की बात करें, 22 December में, विंटर में, तो अर्थ की position क्या हो रही है, sun rays अब क्या है, वो south hemisphere पे है, यानि दूर है, sun rays south hemisphere पे नहीं पहुच पाती है, कम पहुच रही है, तो अर्थ की revelation, यानि जो घूम रहा है वो, sun के चारों तरफ घूमने की वज़े से, तो अब वहाँ पे क्या हो रहा है, ITC भी अपनी position चेंज कर रहा है, ITC जो है, यानि जो अभी मैंने बताया था, कि 5 degree equator से उपर हो जाएगा, यहाँ पे, north में 5 degree, और 5 degree यहाँ पे, south में, तो यह अपनी position चेंज कर रहा है, यानि जो ITC जैड है, वो अपनी अर्थ के साथ साथ क्या करेगा, position चेंज करेगा, वो फिक्स नहीं रहाएगा, जिसकी वज़े से, seasonal चेंज हो रहे हैं, आप देख रहे हो, जो extremely in summer में देखेंगें, तो गंगा प्लेइन पे, जो equatorial trough होता है, उसकी position 5 degree north पे होती है, equator पे, तो वो ही बोला है कि, summer में तो आपको पता ही है, जो यहाँ पे, आप देखेंगे, extremely heat है equator पे, sorry, tropic of cancer पे, और यहाँ equator है, तो अब equator 0 degree है, तो यहाँ पे इन्होंने बोला है, कि जो equator से उपर है, 5 0 degree यहाँ पे position है, उसकी, इसकी ITC Z की जो direction raise आ रही है, तो उसकी वज़े से ही, जो गंगा प्लेइन है, यहाँ पे बिल्कुल pass ही है, यानि जो 5 degree है, ITC Z है, बिल्कुल गंगा के पास बन रहा है, ठीक है, गंगा के पास बन रहा है, नदन में, तो यहाँ पे जो position है, ITC Z की, गंगा के पास होने की वज़े से, यहाँ पे extremely heat होगी, heat होगी, तो low pressure create होगा, और यहाँ से जो air mass ही से, मिलने की वज़े से, वहाँ पे एक high pressure क्या होगा, create होगा, और यह low pressure की तरफ attract होने की वज़े से, यहाँ पे monsoon आएगा, तो that means, यहाँ पे यही बोला है, कि ITC Z भी monsoon लाने में, क्या करते हैं, रोल प्ले करते हैं, एक तो यह होगी है, फर्स्ट जो कि यहाँ पे, लैंड पे क्या कर रही हैं, extremely intensively heat बना रही है, और सेकंड इटी सी बना रही है, इटी सी जैट की वज़े से, गंगा में जो बिल्कुल पास में ही है, उसकी वज़े से, तो इस वज़े से, यहाँ पे second यह हो गया, फेक्टर जो की मौनसून लाने में, बहुत ज़्यादा इसका रोल है, उसके बाद हम देखेंगे, मौनसून सीजन में यह तो देखा, उसके बाद हम देखेंगे, इसे मौनसून ट्रफ ड्यूरिंग दे मौनसून सीजन, यानि इसी को जो हम कहते हैं कि, जो monsoon season है, वो monsoon trough है, यानि equator के जो pass है, अब है C, presence the high pressure area of the east of Medagascar, student ये क्या होता है, देखो ये एक place है, जो east में, south africa के पास है, ये south africa है, और यहाँ east में क्या है, ये island है, east of Medagascar, अब यहाँ पे जो ये island है, यहाँ इसके नीचे अंटार्ट लिक है, मतलब क्या है, यहाँ पे जो इसके नीचे, जो की बहुत ज़्यादा cold, उसको cool water मिलेगा Antarctica में, तो Antarctica है नीचे, तो उसको high pressure मिल रहा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा, high pressure मिलने की वज़े से, जो यहाँ पे अल्रेड़ी क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा, पहले तो first और second factor की वज़े से, यानि जो differentiate हम बोलें, heating और cooling land water की वज़े से, यहाँ पे pressure बन रहा था, low pressure, second किसकी वज़े से, ITC jet की वज़े से, low pressure क्रेट हो गया, तो high pressure से, low pressure की तरफ क्या होगी, wind तो चलती ही चलती है, तो यहाँ से moisture लेकर जाएंगी, और moisture लेने की वज़े से, यहाँ पे monsoon होगा, इंडिया में monsoon आए गई आएगा, जो कि southwest हम बोलते हैं, कि जो winds होती है, वो क्या कर रही है, move हो रही है, तो यह third factor था, जो कि influence करता है monsoon का, फर्स्ट आपने क्या देखा, differentiate of cooling and heating factor है, second आप देख रहे हो, जो कि कौन सा ITC-Z है, जो कि low pressure बना रहा है, और थर्ड आपने देखा कि किस तरीके से जो Madagascar island है, जहाँ पे एक high pressure crate होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, cool बहुत जादा है, क्योंकि जब यहाँ पे heat हो रही है land में, आपको पता ही है कि अगर यहाँ पे land पे low pressure बना रहा है, तो that means, जो air masses हैं, वो क्या होंगे, horizontally diverse होंगे, वो subseed करेंगे, वहाँ करेंगे जहाँ पे high pressure है, तो इस वाले जो island पे high pressure जादा हो रहा है इस time पे, क्योंकि यहाँ पे summer में क्या हो रही है, बहुत ज़्यादा heating है, heating के वज़े से low pressure बना रहा है, और फिर high से low की तरफ क्या होती है, wind चलती है, monsoon wind चलेंगी, तिब्यतन प्लैट्यू का क्या है, intensely heat करने में समरी, चौता फेक्टर है, अब देखो भी यह हमारा इंडिया है, यहाँ पे क्या है, mountain है, और यहाँ हमारा चाइना में जो तिब्यतन प्लैट्यू है, यह बिल्कुल इसकी जो height है, mountain के equal है, यानि और इसे volcanic प्लैट्यू भी कहा जाता है, वालकेनिक बनने की वज़े से वैसी heat होती है, अब समर में क्या होता है, student यहाँ से sunraise बढ़ रही है, तो equally अगर हम देखें, जो हिमालिया में, जो यहाँ पे heating बन रही है, यानि land पे जो heating बन रही है, इनकी वज़े से low pressure बन रहा है, तो यहाँ के पास वाले एरिया में, जो प्लाट्यू है हिमालिया के नौर्थ में, जो प्लाट्यू है तो उसमें भी तो heating होगी, क्योंकि बिल्कुल पास में है, तो sunraise क्या करेंगे, vertically चलना स्टार्ट करती है, vertically यानि आप imagine करो, 3D image करो, जो वो उपर की तरफ rise हो रही है, यानि उपर की तरफ rise हो रही है, वर्टिकल चल रही है, और वो उपर आसमान की तरफ, यानि अभी उँचा आसमान की तरफ, और यह क्या कर जाएंगी, vertically यह currents उठें है, उपर की side, low pressure से, plateau of 9 km, अगर दूर जाके sea level पे, जो कि अभी हमने पढ़ा था, यहाँ पे, जो मेडागासकर, मेडागासकर जो यहाँ पे island है, यहाँ पे high pressure पहले से भी बना हुआ है, तो यहाँ पे जाके जो वो subseed करेंगी, तो और भी ज़दा pressure create करेंगी, और यहाँ से monsoon चलना start हो जाएगा, ठीक है, और जो कि यह direction में start होगा, तो यहाँ भी monsoon आपने देखा, कि भी तिबबतन plateau की वज़े से भी intensely heat, जो है वहाँ पे बनती है, land पे, monsoon wind जो होती है, high से low पे ही attract होती है, अभी इतना ज़्यादा high, अगर pressure बन रहा है, तो that means, वो लोग की तरफ तो push करेगा ही न, क्योंकि कोई चीज इतना ज़्यादा attract कर रही है, तो खीचेगी अपनी तरफ को, अब आता है movement of westernly jet stream, to the north of the Himalayas, and the presence of tropical, पहले इतना समझ लिजए, यह क्या है movement of westernly, जैसे कि आपको पता ही है, जो westernly movement होती है, jet stream की south में होती है, हिमालिया के south में, अब यहां से अगर वो निकल रही है, तो student वो क्या हो रहा है, जब यहां पे बहुत ज़्यादा heat हो रही है, किस में होती है, कि जब summer में होता है, north of the Himalayas, में तो यहां से जब वो आ रही है, तो क्या होता है, यहां पे पहले ही, जो भी आपने first reason देखा था, second reason देखा है, third reason, जिसकी वज़े से यहां extremely low pressure बन गया, अब जो jet stream आएंगी, तो क्या होगा, low pressure बनेगा, low pressure की वज़े से जो यह wind है, उपर की तरफ आस्मान की तरफ यह है ना, नीचे से low pressure बनेगे, उपर की तरफ धक्का मारेगा, उपर की तरफ diverts करेगा, क्योंकि जो वो होती है, मतलब wind होती है, और masses वो दोनों direction में move करती है, south में भी और north में भी, अब तो यह north की तरफ जो यह jet stream आ रहा है western से, तो अब यह push होके north में shift हो गया, हमने पढ़ा था ना, previous वीडियो में की जो jet stream होती है, वो summer में क्या हो जाती है, shift हो जाती है हिमाले के north में, यानि यहाँ से move होना सुरू हो जाती है, वो किस कारण से होती है, क्योंकि यहाँ पहले intense hitting बन रही है, low pressure बन रहा है, low pressure क्या होगा, jet stream को push करके north में shift कर रहा है, तो जो यहाँ पे westernly jet stream आ रहा था, ठीक है, वो अब north से कहां चला गया, south में चला गया, I hope you understand, बिल्कुल अपने doubts क्लियर कर लीजिए, student क्योंकि बहुत easy है, concept और कुछ भी नहीं है, सिर्फ low pressure का, आपको फेनोमेना समझ आना चाहिए, क्योंकि low pressure कौन-कौन create कर रहा है, और monsoon लाने में कौन help कर रहा है, यह reversal बिल्कुल क्यों होगी है, क्योंकि reversal wind monsoon लेकर आती है, तो reversal जो हो रही है, low pressure से high पे हो रही है, क्यों हो रही है, मैं आपको बारबर समझा रही हूँ, क्योंकि यहाँ high pressure बन रहा है, समुंदर में, ocean में, और यहीं से क्या होता है, वो फिर monsoon wind चलनी start होती है, ठीक है, तो फिर next ट्रोपिकल इस्टनी जैट स्ट्रीम, ओवर दा इंडियन मुपैनिसूला, ब्यूरिंग समर, यहाँ जो यह हमारा पार्ट है, इस्टनी जैट स्ट्रीम, जो कि यहाँ से चलती है, अभी आपने देखा, इतना ज़्यादा यहाँ पे heat, बन रही है, यहाँ पे heat जो है, लो प्रेशर बना रहा है, ज्यादा गर्मी की वैसे, तो तिब्यतन की तरफ यह क्या है, वर्टिकल मूव कर रही है, तिब्बत प्लैट्यू से होते हुए, इस्टरनी विंट जो है, वैट स्ट्रीम कहेंगे, इन्हें यहाँ से होते हुए, और यह समुंदर यानि ओसन से होते हुए, कहां जा रही है, यानि जो Mediterranean Island है, sorry Mediterranean नी, sorry जो Madagascar जो यहाँ पे island है, high pressure बन रहा है, वहाँ से यह Indian Ocean में होते होते, फिर यहाँ से यह अपने साथ moisture लेके जाएंगी, और यहाँ पे north वाले और western north में, यानि जो उत्रप्रदेश है, बिहाज, घारखंडो, यह वाले जो area यहाँ पे क्या करेंगी, बारिश करना सुरू कर देंगी, नदन प्लेन पे, तो आपने देखा, जो monsoon को attract कर रहा है, कौन कौन कर रहा है, five factors है, जिसकी वहें से, जो ITC, जैड है, वो तो क्या कर रहा है, monsoon को reverse कर रहा है, यानि north में fact देता है, जबकि west में चल रहा होता है, ठीक है, इसको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक बार समझ आगे हैं, student तो आपके सारे point clear हो जाएंगी, क्योंकि westernly winter में क्या चलती है, south में चलती है, हमाले के south में, जो की jet stream है, लेकिन north में क्यों चली जाती है, क्योंकि यहां पर जो intense pressure बन रहा था, किसकी वज़े से बन रहा था, जो हमने देखा था, differentiate heating and cooling of land and water की वज़े से पहले ही बन रहा था, ITC-Z की वज़े से बन रहा है, यहां पर गंगा plane पर, क्योंकि equatorial जो है, वहां पर trough है, जो की equator पर बहुत ज़्यादा heating है, तो वहां पर ITC-Z की वज़े से second यहां पर और भी ज़्यादा heating intense हो रही है, थर्ड हमने देखा, जो high pressure area था, Medagascar पर बन रहा था, उसकी वज़े से भी यहां मौनसून की position आ रही है, क्योंकि high pressure क्या होता है, student बहुत ज़्यादा pressure attract होता है, low की तरफ, तो high pressure से जो wind है, moisture लेके जाएंगी, तो वो low की तरफ यहां पर low pressure बन रहा है, attract होंगी, तो I hope you understand, तो यह होगे हमारे और तिबियतन प्लैट्यू की वज़े से भी, जो heating यहां पर बन रही थी, उसकी वज़े से भी क्या होगा, vertically move होंगी, horizontally चलेंगी, और यहां high pressure की तरफ होते होते, फिर यहां से move हो जाएंगी, और यहां से monsoon लेके जाएंगी, जाएंगी, ठीक है, और पांचवा फेक्टर हमने देखा था, वो ही jet streams हैं, जो कि नॉर्थ आफ दा हमाले में shift हो जाती हैं, IITC jet की वज़े से, तो यह सारे factors हमने पांच फेक्टर देखे हैं, जो इंडिया के अंदर monsoon लेके आते हैं, और यह पांचों ही बहुत easy हैं, student, यह आपको tips में learn करने हैं, पांचों के पांचों याद कर लो, और easily आप उसको explain कर सकते हैं, कोई भी problem नहीं है, एक चीज़ और देखेंगे, student, जो interior tropical convergence zone है, इसे क्या होता है, जैसे कि यह 0 degree है, ठीक है, equator है, अब यहां से 5 degree उपपर, और मतलब हम बोल सकते हैं, नौर्थ में, 5 degree नौर्थ में, और 5 degree हमारा नीचे ही, equator से, यहां पे south में, तो student, यह जो ITC-JS belt को बोला जाता है, broad belt है, इसे low pressure यहां पे बहुत ज़्यदा, यह जो latitude है, यहां पे low pressure बनाती है, क्योंकि sun rays की वज़े से, यहां पे extremely heat student, there is, where the north, east and north-west trade winds converge हो जाती है, इसी की वज़े से, क्या होती है, heat जब यहां से rise होगा, air masses क्या होता है, student rise up होने सुरू हो जाते हैं, heating की वज़े से, जो की वो north-east की तरफ move करेंगे, और क्या करेंगे, south-east trade wind बनाएंगे, यहां converge होने के बाद क्या होती है, वो diverge हो जाएंगी, जब यहां पे heating हो रही है, जो हमारा ITC-Z है, equatorial latitudes पे, तो यह south-east और कहां पे converge हो रही थी, converge होने के बाद यह diverge हो जाती है, किस side हो जाती है, जहां पे move करेंगे north में और south में, that means, जो की यह हमारा south-east हो गया, और यह हमारा कौन सा हो गया, south, यह हमारा south-east हो गया, तो हमारा जो की south-east है, और हमारा जो की north-east है, sorry, जो हमारा नौर्थीस्ट है यहां पर और यह हमारा कौन सा हो गया हमारा साउथीस्ट हो गया तो यह कनवर्ज होती होते हैं यानि एट्रेक्ट हो रही है किस साइड एट्रेक्ट हो रही है नौर्थ की साइड एट्रेक्ट हो रही है उपर जाके एरमासीस और यहां पर साउथ की तरफ और ऐसा क्यों होता है student moment of sun यहां moment of sun लिखा है लेकिन इसका मतलब यह है कि वो sun तो fix है लेकिन जो earth revelation कर रहा है वो अपनी position change कर रहा है तो उसकी वज़े से जो orbit belt है यानि जो यह ITC-z है तो कभी वो अपनी यहां position बनाएगा तो कभी यहां बनाएगा कभी back में बनाएगा कभी south hemisphere में बनाएगा तो कभी north hemisphere में बनाएगा ठीक है जो winter और summer की position exact बताता है कि अब summer है क्योंकि equatorial के पास है तो summer है और उसस south में चले जाती है यह ITC-z जो है belt अगर वो south में बन रही है यानि sunrise वहाँ पे कम जा रही है तो that means वहाँ पे क्या हो जाएगा student वहाँ पे ठंड होगी तो यह फैनोमेन आपको समझ नहीं है कि zero degree equator से इन्होंने यही बोला है जो latitude equatorial पे वो किस तरीके से north east में और जो यह north trade winds converge होने के बाद यह conversion कहां जा रहा है यह zone में more lies less तो कहीं पे जहां पे मतलब कम उनको मिलेगा या कहीं पे जादा तो पैलर latitude of the latitude equator के जो पैलर है जब वो move करेगी earth तो उसके move करेगा कभी north में तो कभी south में move करेगा ठीक है एक बार और समझ लीजिए कि zero degree equator है ठीक है easy way में सम यहां से अगर position change होती है north की तरफ जा रहा है यह equator की जो position change हो रही है यानि sun rays है अब वो अपना position change कर रहा है तो that means यह किस तरह जादा है या कम है किस तरह पैलर of latitude की यानि अपनी position मानो अब इसने यहां कर ली ठीक है अब zero degree equator अभी हम क्या कह रहेते है इस side है तो अगर अग हमारा यानि sun rays जो है तो that means वो जो बैल्ट है latitude के according वहां पर more sunrise sunrise आ रही है या कम आ रही है north या south में उसके हिसाब से होता है कि south में sunrise कम है या हम देखें कि north में sunrise कम है यानि अब position earth की sun के किस side है ठीक है यानि sun जो है अपने किस side जादा जा रहा है कम जा रहा है तो earth इनोंने वही कहने का मतलब बोला है कि जो converge है north में और south में बैल्ट के according होगा कम या जादा I hope you understand तो यह इंट जो इंटर ट्रॉपिकल Converse John है यही student decide करता है कि भई किस तरीके से जो monsoon है reversal monsoon अपना position change करता है और जिसकी वज़े से हम लोगों को पता चलता है कि अब summer में monsoon आ गया है बिल्कुल reverse हो गया क्योंकि winter में जो position है वो summer में बिल्कुल change हो जाती है पॉसिट हो जाती है तो I hope you understand क्योंकि sun rays ही है जो यह trade wind बनाती है अब trade क्या होता है North East trade winds का मतलब होता है trade wind यानि इसलिए का जाता है student जो कि sailors से trade करते थे वो wind से ही पहचान जाते थे कि वैपार हमें करना है तो हमें इस direction में जाना है या इस direction में जाना है तो जो यह wind है जो कि North East trade wind है तो North में चल रही है और South East wind है तो that means easterly यानि नीचे South की तरफ से आ रही है जिसे हम कह सकते हैं Southwest winds है वो नीचे से मतलब ocean से आ रही है तो उनका ज North East trade wind होगी और South East trade winds होगी दोनों होती है Northern Hemisphere में और जो हमारा South Southern Hemisphere है दोनों में चलते हैं ठीक है और उनी की according जो high pressure low pressure होता है जो कि decide करता है कि जो ITC jet belt है वो belt होती है वो decide करेगी कि अब South East में trade wind चल रही है कौन सी है किस में है और North East की ठीक है Converse होके तो यह belt के through होता है जो कि form होती है Convergence की North East की और North Sorry South East trade winds की जो कि बनती है High pressure to low pressure में ही बनती है हमेशे धिहान रखना और यह आपको फिनोमेना समझना है Thank you, thank you so much. Keep watching, keep learning